असलाम लेकोम वेलकम टू माई चैनल कैसे आप सब आई होब कि आप सब ठीक होंगे आज की वीडियो का मैं स्टार्ट करती हूँ माशाला बहुत कुप्सूरा सनी डे था और वैदर काफी चेंज हो रहा है और जैसे जैसे धूपने कर रही है वैसे वैसे अनर्जी ज्यादा म के लिए इसमें आपने अर्लिंग मॉर्निंग खाली पेट कोफी लेके और नीम गरम पानी लेके उसमें आफ टी स्पून कोफी और साथ में लैमन के ड्रॉप्स एड़ करके तो आपने इसको खाली पेट पीना है इससे आपके वेट पे काफी फर्क पड़ेगा और बैली फ इससे काफी फाइदा है तो मैंने सुचा आपके साथ भी शेयर करती हूं और यह टिप आपके भी काम आएगी वेट लूस के लिए क्योंकि वेट लूस हर कोई करना चाहता है और अगर आप अपनी डाइट थोरी बैनस करके साथ इस तरह की कोई रेमेडी भी करें तो उसे जादा जल्दी रिजल्ट मिलते हैं और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए जो लोग मेरी वीडियो को फ़र्स टाइम देख रहे हैं यह आपकी तरफ से एक छोटी सा इनाम होता है हमारे लिए जिससे हमें हमारी मोटिवेशन में जाफा होता है थैंक यू वैसे मैं अर्ली मॉर्निंग जब उटती हूँ तो मैं सबसे पहले मैं यह ड्रिंक पी लेती हूँ उसके बाद मैं बच्चों को नाश्टा बनाती हूँ लंच बनाती हूँ और बच्चों को स्कूल चोड़के आती हूँ तो उससे भी मेरी वाक भी हो जाती है और फिर यह ज़्यादा इस तरह से इसका ज़्यादा एफेक्ट होता और वॉक करके आके फिर मैं अपना नाश्ता बना रही थी नाश्ता वैसे यह मेरा जो था यह आज थोड़ा हैवी नाश्ता था और यह वन से ना मन्त होई जाता है और साथ साथ पूरियां भी बन रही थी चोके मज़की थी और यह काफी सिंपल और इजी है इसमें आपको बहुता मेहनत नहीं परती मैंने वैसे रेस्पी जो आई अपने चैनल पर और रेडी शेयर की हुए अगर आप मेंसे कोई देखना चाहिए तो आप वो देख सकते हैं वैसे मैं आपको बता देती हूं इसमें मैं मैंने मेदा और आटा लेके बराबर लेके और उनको ऑईल डालके और बेकिंग पौडर डालके नीम गरम पानी के साथ गुंद लिया था और उसके पाद मैंने इसकी पुरियां बना ली थी और बस इसको गरम मॉल में डाल देना है और यह अच्छे से बन जाती है फोरण जल्दी से एक मिनट के अंदर और इसकी बहुत अच्छी सोफ्ट बनती है और चनों की जो रेस्पी थी वह तो सिंपल थी प्यास ब्राउंट मैंने किये थे और फिर उसके बाद अद्रा क्लै और इस तरह से चनोंएं भी त्यार थे और साथ पूरियां भी और यह नाश्ता माशाला से हो गया था जो कर बहुत मज़एका था क्योंकि बाहर से तो इसलिए पर जो घर में हम बनाते हैं तो माशाला से अच्छी बन जाती है और फिर वह जाइका भी आ जाता है जो पाक्स कि जोरी जो बन गी है पहले शावेज जो था वो लीजा के साथ जादा खेल जा था लेकिन अब लीजा जैसे जैसे बड़ी हो रही है लीजा थोड़ी सेपरेट होती जा रही है और ये शायान और शावेज ये दोनों भाईया माशाला अकठे बैट के क्योंकि अब इनके क्यान जब सोता है तो शावेज खोता है कि बस ये उट जाए और मेरे साथ खेले जब मैं स्कूल से वापिस आजाओ और ये नेक्स टे की वीडियो थी हमें आयो थी अपनी वेक्सिनेशन के लिए सेकंड डोस्त के लिए जो के होगी थी इसके बाद मेरी तबियत काफी अप मैं बता रही थी कि वेक्सिनेशन की जो मेरी सेकंड डोस्ती वो मेरे लिए काफी पेइनफुल रही है उसके बाद मुझे काफी फीवर भी रहा है और हैडिक भी रहा है वीक्नस अभी थी काफी नेक्स टे तो मैं बिल्कुल नहीं उट सकी थी ये उससे फिर एक दिन आराम जो किचन की चीज़े होती हैं वो सबके घर में ये चीज़ें बेसिक हैं और ये मजूद होती हैं तो इनसे आप फोरां इंस्टेंट स्किन ब्राइट मास्क है ये इसके लिए हम लेंगे वन टेबल स्पून बेसन और फिर इसके साथ हाफ टी स्पून मैं इसमें कॉफी यानि मिल्क थोरा से इसमें एड करूंगी और इसका मैं थिक सा पेस्ट बना लूंगी और इसको आपने फेस पे हाथों पे अपलाई करके देखें एक तो इससे फोरां आपकी स्किन पर एक व्राइटनेस आजए की और दूसरा ही है कि आपके स्किन बहुत स्यदा क्लियर हो मिनट्स के लिए अपने फेस पे लगा रहने देना है उससे आपके स्किन में एक बहुत इंस्टेंट ब्राइटनेस और शाइनिंग आएगी और आपके क्लियर हो जाएगी आपके स्किन तो मैंने सुचा यह कोफी से आज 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 आपकी एक तो वेट लूस में भी हेल्प और मैं अपने हाथों पे यह प्लाइ करूंगी और इसको फाइव टैन मिनट्स के लिए छोड़ दूंगी और इसी तरह मैं इसको अपने फेस पे भी लगा के छोड़ दूंगे और फिर बात में आपको इसका भी रिजर्ट दिखाते हूं दस मिनट लगा रहने के बाद आप अपने हाथों को भी पानी के साथ वोश कर लें और साथ अपने फेस को भी और टौवल से ड्राइ करने के बाद आप रोज वाटर का इसके उपर सप्रे कर लें और यह बहुत अची रेमेडी है वीक में एक दफ़ा तो जरूर करने चाहि और आपके स्किन भी ब्राइट लगने लग जाएगी जैसे ये मेरे हाथ लग रहे हैं इस वक्त इन्शाला मैं आपसे मिलूंगी नेक्स वीडियो में अपना बहुत क्यार रखेगा टेक कियर अल्लाहफेज